बच्चों गुड मॉर्निंग। बच्चों नेक्स्ट जो है ecology का नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग जो बात करने जा रहे हैं तो उसमें क्या है, more than 70% of world fresh water is content in. Fresh water की बात कर रहा है तो आंसर क्या जाएगा यहाँ पे, पोलर आइस। जैसा कि आंसर की बात करें यहाँ पे क्या जाएगा, पोलर आइस के फॉर्म में more than 70% fresh water वहाँ पे प्रेजेंट रहता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन के बारे में बात करें तो उसमें क्या बोलता है, in which habitat does the diurnal यहाँ पे सॉइल टेम्परेचर वेरी मच, नहीं बहुत ही ज़्यादा वेरिएशन होता है। दिन और रात का जो टेम्परेचर है बहुत ही ज़्यादा वेरी करेगा कहाँ पे, डेजर्ट में। डेजर्ट की जो बात करें दिन के समय बहुत ही ज़्यादा टेम्परेचर हो जाता है। डेजर्ट में दिन के समय जो बात करेंगे बहुत ही ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ जाता है, जबकि रात के समय उतना ही तेज़ी से वो ठंडा भी हो जाता है, बोले तो बहुत ही ज़्यादा ठंडा पड़ने लगता है। तो वेरिएशन बहुत ही ज़्यादा है टेम्परेचर का, बहुत ही ज़्यादा होता है कहाँ पे, डेजर्ट में। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, the interdependent evolution of flowering plant and pollinating insect together is known as, मतलब इंटरडिपेंडेंट है फ्लोरिंग प्लांट यहाँ पे जो बात करता है कि इंटरडिपेंडेंट इवोल्यूशन की बात कर रहा है, साथ साथ इवोल्यूशन होता है किसका, तो फ्लोरिंग प्लांट का और इंसेक्ट का, जो वैसा इंसेक्ट जो उस प्लांट को क्या करेगा, पोलिनेट करवाने का काम करेगा। तो ऐसे रिलेशन को आप क्या बोलोगे, तो म्यूचुअलिज्म की बात कर सकते हैं, को इवोल्यूशन की बात कर सकते हैं, कोमेंसलिज्म और कोऑपरेशन। बच्चों एक तरह से देखा जाए तो यहाँ म्यूचुअलिज्म ही है, दोनों एक दूसरे को फायदा पहुंचाने का काम करता है। लेकिन उससे अच्छा टर्म यहाँ है, यहाँ पे क्या जोड़ दिया है कि साथ साथ इवोल्यूशन हो रहा है, तो इसीलिए आंसर यहाँ पे क्या जाएगा, को इवोल्यूशन। अगर ये आंसर ना होता तब हम लोग म्यूचुअलिज्म टिक करके निकलते, तब यहाँ पे म्यूचुअलिज्म हम लोग टिक करके आगे निकल जाते। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हम लोग बात करेंगे यहाँ पे बोल रहा है in exponential phase, phase the sequence of event in bacterial multiplication is. Exponential phase की जब भी हम लोग बात करेंगे तो वहाँ पे क्या होगा, बैक्टीरिया की यहाँ पे बात कर रहा है, बैक्टीरियल मल्टीप्लिकेशन की बात कर रहा है, तो बड़ी तेज़ी से बढ़ता है। शुरू में तो स्लो होगा लेकिन फिर बहुत ही तेज़ी से यहाँ पे भा-, भागते चला जाएगा। तो यहाँ पे लैग फेज, लैग फेज के बाद log phase, then stationary phase की हम लोग बात करेंगे। लैग, लॉग और स्टेशनरी और then decline, तो एक ही ऑप्शन है जो इसको मैच कर रहा है, तो आंसर क्या चला जाए, C. Maximum, maximum growth rate occurs in, पूछ रहा है कि सबसे ज़्यादा ग्रोथ रेट किसमें होता है, तो स्टेशनरी फेज में होता है कि सेनेसेंट फेज में होता है कि लैग फेज में होता है कि एक्सपोनेंशियल फेज में होता है। तो स्टेशनरी में तो क्या होता है, रुक जाता है। लैग फेज में तो नया एनवायरनमेंट में अभी अभी आया है। लॉग फेज जिसका दूसरा नाम एक्सपोनेंशियल फेज भी है, तो इसीलिए आंसर यहाँ पे क्या जाएगा, डी। आंसर की जो बात करें यहाँ पे आंसर चला जाएगा डी। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन से रिलेटेड हम लोग बात करें तो the organism which occurs in low temperature climatic zone is called. ऐसा ऑर्गेनिज्म जो लो टेम्परेचर पे रह रहा है, लो टेम्परेचर पे रह रहा है, नहीं तो उस ऑर्गेनिज्म को क्या हम लोग यहाँ पे बोलेंगे? तो उस ऑर्गेनिज्म का यहाँ पे जो नाम दिया जाएगा तो क्या, एक है मेगाथर्मल, एक है मीजोथर्मल, एक है माइक्रोथर्मल और एक एक हेकिस्टोथर्म की बात जो यहाँ पे बोलता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या हुआ, the organism which occurs in low temperature climatic zone, low temperature पे ही रह रहा है तो ये क्या होता है, माइक्रोथर्म्स। वो क्या कहलाता है बच्चों, माइक्रोथर्म्स कहलाता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, the killing, killing an organism for feeding, feeding खाने के लिए, भोजन के लिए नहीं, जो किल करता है तो हम लोग उसको क्या बोलेंगे, प्रीडेशन बोलेंगे, पैरासिटिज्म बोलेंगे, सिम्बायोसिस या एक्सप्लॉयटेशन। तो क्या हम लोग बोलेंगे उसके, प्रीडेशन, जो शिकार और शिकारी वाला है। तो शिकारी इसीलिए शिकार करता है कि उसको खा पाए, उसका फूड हैबिट में वो होता है। नहीं, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, one who gets food, food at the cost of other is, नहीं कि जो वन हु गेट्स फूड, जो फूड लेता है at the cost of other, मतलब दूसरे को मार के, तो दूसरे को मार के जो फूड लेने का प्रोसेस है वो क्या कहलाता है, वो क्या कहलाएगा? यहाँ पे जो बात करें तो one who get the food at the cost of other, दूसरे के कॉस्ट, सॉरी मार के नहीं, क्वेश्चन में यहाँ पे क्या बोल रहा है, दूसरे के कॉस्ट पे, यहाँ मारने की नहीं बात कर रहा। अगर मारने की बात करता तब तो शिकार और शिकारी वाला हो जाता नहीं, तो यहाँ कंफर्म किया नहीं है तो मान लेते कि वो जिंदा रख के करता है, तो ऐसा कौन करेगा, तो पैरासाइट। पैरासाइट में क्या होता है, पैरासाइट में होस्ट को नुकसान होता है और जो उसके ऊपर पैरासाइट होता है उसको क्या होता है, फ़ायदा होता चला जाता है। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिर हम लोग आते हैं अगले पे, बोल रहा है ratio between mortality and natality is called. Mortality और नेटलिटी के बीच का रेशियो वो क्या कहलाता है बच्चों, वाइटल इंडेक्स कहलाता है। तो ऑप्शन में एक ही ऑप्शन यहाँ पे दिख रहा है आपका, एक पॉपुलेशन रेशियो बोल रहा है, वाइटल इंडेक्स, डेंसिटी कोफिशिएंट और सेंसस रेशियो की बात कर रहा है, तो वो क्या कहलाएगा, वाइटल रेशियो कहलाता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, the abundance of a species population within its habitat, नहीं एबंडेंस स्पीसीज के पॉपुलेशन का उसके हैबिटेट में अगर एबंडेंस हो, बहुत ही ज़्यादा मात्रा में मिल रहा हो, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, तो कोई भी स्पीसीज है, नहीं स्पीसीज है तो वो अपने जगह पे, अपने नीच में, अपना ऑक्यूपेशनल एड्रेस में ज़्यादा रहता है, और वो उसका आंसर क्या जाता है, नीच। नीच क्या बोलते हैं हम लोग, ऑक्यूपेशनल एड्रेस होता है उस ऑर्गेनिज्म का। नेक्स्ट जो क्वेश्चन की हम लोग बात करें, बोल रहा है यहाँ पे the tremendous increase in size and growth of a population in a short period is known as, बड़ी तेजी से ट्रिमेंडस जो बढ़ता चला जाता है एक शॉर्ट पीरियड में, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, पॉपुलेशन एक्सप्लोजन, क्या बोलेंगे? पॉपुलेशन एक्सप्लोजन। लेकिन यहाँ ट्रीमेंडस वर्ड अगर ना यूज करता तो यहाँ पे पॉपुलेशन ग्रोथ भी जा सकता था, लेकिन क्या बोल रहा है, एक शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम में, एक तो टाइम कम दिया और बड़ी तेजी से ग्रो हो रहा है, तो हम लोग क्या बोलेंगे? जनसंख्या विस्फोट, पॉपुलेशन एक्सप्लोजन, पॉपुलेशन एक्सप्लोजन की हम लोग बात करते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन की हम लोग यहाँ पे बात करें उसमें भी क्या बोल रहा है, lichen is the association of, lichen किसका एसोसिएशन है? तो अलगी और फंजाई का अच्छा सा एसोसिएशन माना जाता है क्या? लाइकेन। तो अलगल और फंगस का एसोसिएशन क्या कहलाता है? लाइकेन कहलाता है बच्चों। Benthic organism are found in, नहीं बेंथिक ऑर्गेनिज्म जो है, बेंथिक बोले तो नीचे, जो जमीन से सटा हुआ चले, जो नीचे पे रहता है, ग्राउंड पे रहता हो, बॉटम ऑफ सी में रहता हो, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? बेंथिक ऑर्गेनिज्म। तो ये सरफेस ऑफ मेराइन वाटर की बात कर रहा है, middle of the water in sea, bottom of the sea, on ground. तो यहाँ पे क्या होगा आंसर, जो यहाँ पे बोल रहा है तो bottom of the sea, bottom of the sea, sea bottom में जो रहता है तो उसको हम लोग ना क्या बोलते हैं? बेंथिक ऑर्गेनिज्म नाम दिया जाता है बच्चों। कस्कुटा is a, Cuscuta क्या है? कस्कुटा प्लांट है। कस्कुटा जो होता है ये प्लांट है और ये पैरासिटिक प्लांट होता है। कैसा प्लांट है? ये पैरासिटिक प्लांट होता है कस्कुटा। नहीं, कस्कुटा हो गया, भिस्कम हो गया, लोरेंथस हो गया, ये सब पैरासिटिक प्लांट में आता है। नेक्स्ट जो हम लोग बात करें lichen, lichen are well known combination of algae and fungus where the fungus has an, नहीं फंगस के बारे में पूछ रहा है कि फंगस यहाँ पे क्या किस तरह से रहेगा। तो यहाँ पे जो हम लोग बात करें lichen are well known combination of algae and fungi and fungus, algae and fungus where fungus has an saprophytic relationship with the algae. Saprophytic मतलब होता है डेड डिकेइंग ऑर्गेनिक मैटर पे ग्रो करने वाला, तो अलगी यहाँ डेड तो है नहीं। फिर यहाँ लिख रहा है epiphytic relation with the algae, epiphyte मतलब होता है अपॉन, ईपी मतलब होता है अपॉन, फाइट मतलब प्लांट, प्लांट के ऊपर रहने वाला दूसरा plant. Parasitic relation with the algae, parasite तो है नहीं, एक दूसरे को हेल्प करता है, तो यहाँ पे क्या है symbiotic relation with the algae, ये आंसर जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है यहाँ पे proportion of reproductive age group is higher in, reproductive age group का प्रोपोर्शन के बारे में पूछ रहा है कि हायर किस में होता है। बच्चों जो हायर होगा तो ट्रेंगुलर एज पिरामिड की अगर बात करें इसमें रिप्रोडक्टिव ग्रोथ की बात करेगा, हॉर्न शेप की बात करें, बेल शेप की बात करें और पिरामिड यहाँ पे अब बायोमास। तो रिप्रोडक्टिव एज ग्रुप की जो बात करें तो मिडिल एज ग्रुप है, मिडिल एज ग्रुप की बात करें और मिडिल एज, एज ग्रुप सबसे ज़्यादा किस में होता है तो बेल शेप। बेल शेप में क्या होता है, मिडिल एज ग्रुप की जो बात करें वो सबसे ज़्यादा किस में होता है, वो बेल शेपेड ग्राफ में आता है। तो आंसर यहाँ पे क्या जाएगा, बेल शेपेड। देखो बेल शेपेड ग्राफ यही होता है, इस तरह का अगर ग्राफ है तो ये क्या दिखाएगा, ये बेल शेपेड ग्राफ को रिप्रेजेंट कर रहा है। नहीं तो बेल शेपेड में सबसे ज़्यादा रिप्रोडक्टिव ग्रोथ या ग्रुप मिलने का, मिल, मिलने का चांसेस बना रहता है बच्चों। या नेक्स्ट जो हम लोग बात करें, यहाँ पे जो फिगर है, ये फिगर को बोल रहा है कि आप स्टडी करो। यहाँ पे क्वेश्चन बोला है the figure given below is a diagrammatic representation of Response of organism to a bio, यहाँ पे abiotic factor, what do A B C represent respectively. नहीं, ये क्वेश्चन सीधे एनसीईआरटी का उठा के डाल दिया है यहाँ पे, आपको पता होना चाहिए ए बी सी यहाँ पे क्या है। ए बी सी की जो बात करें बच्चों, यहाँ पे ए जो बोल रहा है, ए, ए वाला ये लाइन है, और ये लाइन क्या बता रहा है कि एक समान टेम्परेचर होगा, एक समान टेम्परेचर, और समान टेम्परेचर किसमें होता है, तो रेगुलेटर में, जो अपने बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट करे। तो ये तो गारंटी है कि ए का आंसर क्या जाएगा, रेगुलेटर। नहीं, ए का आंसर रेगुलेटर, और रेगुलेटर एक ही में है, तो ये गलत हो गया, ये गलत, ये गलत। लेकिन आगे भी हम लोग मैच करा लेते हैं। बी, बी की जो बात करता है, यहाँ से यहाँ कंटिन्यूअस स्ट्रेट लाइन, मतलब इन्वायरमेंट को चेंज करते जाओ उसका बॉडी टेम्परेचर चेंज होता चला जाएगा, इसको हम लोग बोलते हैं कन्फर्मर। तो आंसर तो यही सही है। सी की जो बात करते हैं, सी में क्या होता है, कुछ दूर तक ये रेगुलेट करता है, फिर ये छोड़ देता है, दूर तक ये कन्फर्मर की तरह रहता है, रेगुलेट नहीं करता, और फिर रेगुलेट करना स्टार्ट करता है, तो इसको हम लोग पार्शियल रेगुलेटर बोलते हैं। तो आंसर क्या चला जाएगा यहाँ पे, ए। नेक्स्ट जो क्वेश्चन की बात करें यहाँ पे, जो नेक्स्ट 43 क्वेश्चन है, the soil which is transported by wind. Wind के द्वारा जो सॉइल, सॉइल का ट्रांसपोर्टेशन होता है, कहने का मतलब एक जगह से दूसरे जगह ले, ले जाते हैं विंड के द्वारा जो चला जाता है, तो उसको इओलियन सॉइल के नाम से जाना जाता है। क्या जाना जाता है बच्चों, इओलियन सॉइल के नाम से वो जाना जाता है। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, large size of pinna in animals of warm region is comparison to animal of a colder region. मतलब वार्मर रीजन में जो पिन्ना का साइज है वो बड़ा होता है, due to the law of, ये किसने बताया था, ये किसने बताया था? लार्ज पिन्ना की जो हम लोग बात करते हैं वो ज़्यादा होता है, ये एल एल लॉ होता है। ये कौन सा लॉ होता है बच्चों, एल एल लॉ। उन्होंने ही सबसे पहले बताया था कि लार्जर साइज जो पिन्ना का है एनिमल का वार्मर रीजन में compare to animal of the colder region. Colder region में पिन्ना ही सब एक्सटर्नल एक्सट्रीमिटी छोटा होता है, हाथ पाँव छोटा होता है कोल्डर रीजन, और लार्जर रीजन वार्मर रीजन में क्या होता है, ये बड़ा होता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, humus is present in, humus सबसे ज़्यादा कहाँ मिलेगा? ह्यूमस की जो बात करता है तो आंसर क्या जाएगा यहाँ पे, ह्यूमस, ये क्या पूछ रहा है, ह्यूमस सबसे ज़्यादा कहाँ मिलेगा? तो वैसे तो आंसर यहाँ पे जो बात करें ए ओरिजिन जाएगा, ए। रियल में ये सॉइल प्रोफाइल से क्वेश्चन है। अगर मैं जरा सा डिटेल करूँ सॉइल प्रोफाइल, तो आपको अगर याद हो कि इस तरह से सॉइल प्रोफाइल होता है, सबसे ऊपर का लेयर, सबसे ऊपर का लेयर की जो बात करेंगे उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ओ वन, ये इसको बोला जाता है ए टू ओ टू। उसके बाद जो यहाँ पे स्टार्ट हो जाता है यहाँ से क्या ए वन, फिर हो जाता है ए टू, और फिर हम लोग बात करते हैं ए के बाद बी सी और डी या नहीं तो आर। यहाँ हम लोग क्या बात करते हैं, डी या नहीं तो आर। ये पूरा सॉइल प्रोफाइल से रिलेटेड है। पहला जो ओ वन होता है यहाँ पे क्या मिलता है, litter, L I double T R, litter यहाँ पे मिलता है। यहाँ पे जो होता है लीटर के बाद क्या हो जाएगा, डफ, पार्शियली डिकम्पोज जो होता है उसको हम लोग डफ बोलते हैं, और then यहाँ पे हो जाता है ह्यूमस।
या ह्यूमिक सॉइल। अब यही जो बारिश होता है तो zone of leaching A two क्या कहलाता है, तो ये जोन ऑफ लीचिंग। यहाँ पे ए टू की जो हम लोग बात करेंगे तो उसको क्या बोलते हैं, जोन ऑफ लीचिंग। और जोन ऑफ लीचिंग के बाद सबसे ज़्यादा मिनरल्स की बात करें, मिनरल्स, तो मिनरल्स कहाँ मिलता है, बी ओरिजिन में। तो यहाँ पे पूछ क्या रहा था, ह्यूमस, इसीलिए आंसर क्या गया, ए। ह्यूमस सबसे ज़्यादा कहाँ है, ए। अगर यही क्वेश्चन रहता मिनरल्स तो आंसर क्या जाता, बी। और ये पार्शियली वेदर रॉक और ये इनकम्प्लीटली वेदर रॉक, तो ये चीज़ या पेरेंटल रॉक की जो हम लोग बात करेंगे ये चीज़ आंसर चला जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन यहाँ पे बोल रहा है, maximum quantity of humus occurs in humus, नहीं तो ह्यूमस जो बोल रहा है सबसे ज़्यादा कहाँ होगा, तो अभी अभी बताया ये सबसे ज़्यादा जो ह्यूमस की बात करेंगे तो कौन सा लेयर में, तो वो होता है किसमें, ए वन में होगा। और ए वन ये सब तो क्या होता है, अपर लेयर ऑफ सॉइल। ये क्या होता है, upper layer of soil, humus content वहाँ पे क्या होगा, ज़्यादा होगा या मैक्सिमम मिलता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पे बोल रहा है बच्चों size of clay particle is less than, clay particle का साइज, तो क्ले पार्टिकल का जो साइज है वो किससे छोटा होगा, क्ले, क्ले की यहाँ पे बात कर रहा है बच्चों, तो क्ले का साइज किससे छोटा होता है, उसका पॉइंट जो हम लोग बात करें zero zero two M M, clay, clay जो होता है इससे भी छोटा जो होता है फाइन सॉइल होता है, तो हम उसको क्या बोल देते हैं, क्ले, तो point zero zero two M M. वैसे इसके लिए आपको याद रखने का एक तरीका है, इसका पूरा एक डाटा यहाँ पे है, नहीं कि क्ले का साइज क्या होता है, तो सबसे छोटा सॉइल इसी को हम लोग बोल देते हैं, तो zero point zero two M M clay कहलाता है, zero point zero two M M क्या कहलाता है, क्ले। नहीं, क्ले से थोड़ा बड़ा, दस गुना बड़ा सिल्ट कहलाएगा, उससे भी दस गुना बड़ा फाइन सैंड कहलाएगा, उससे लगभग दस गुना बड़ा कोर्स सैंड कहलाता है, लगभग पाँच गुना बड़ा ग्रेवियल कहलाता है, और फिर नेक्स्ट जो फाइव टाइम जो बड़ा होता है वो सब क्या होता है, कोर्स ग्रेवियल कहलाता है। ये जस्ट एक डाटा है, आपको याद रखना है, क्ले सॉइल बहुत ही फाइन सॉइल होता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन की हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट में क्या कि इंट्रा, यहाँ पे intra competition of species is leads to, तो इंट्रा आपस में ही जब कंपटीशन करने लगेगा तो एक्सटिंक्ट करवा देगा, एक दूसरे को मरवा देगा, और ये डेंजरस होता है। नहीं डेंजरस होता है, ये क्या करेगा, एक दूसरे को मरवा देगा बच्चों। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे क्या बोल रहा है कि यहाँ पे phytoplanktons are found in which of the following zone, phytoplanktons कौन सा जोन में सबसे ज़्यादा मिलेगा, नहीं तो फाइटोप्लैंक्टन, फाइटो मतलब हो गया प्लांट, अब प्लैंक्टन मतलब वैसा प्लांट जो, अ, पैसिवली मूव करे, वाटर करंट के द्वारा मूव करे, नहीं एक्टिव मूव करता तो हम लोग बोलते हैं नेक्टॉन, और यहाँ पे क्या यूज कर रहा है प्लैंक्टन जो पैसिव मूव करता है, फाइटो मतलब प्लांट। तो ये सबसे ज़्यादा किस एरिया में मिलेगा, किस जोन में मिलेगा, तो ये जो मिलता है ये कहाँ मिलेगा, लिटोरल जोन में सबसे ज़्यादा मिलेगा, लिटोरल। बच्चों वैसे भी अगर इस तरह से हम लोग बांटें तो इसको बांट दिया जाता है तीन जोन में, यहाँ पे इस तरह से बांटा जाता है। एक ये लेमनेटिक जोन होता है, ये लिटोरल जोन कहलाता है, और प्रोफंडल जोन ये कहलाता है। प्रोफंडल जोन नीचे वाला ये वाला जो जोन है ये क्या कहलाएगा, प्रोफंडल, और ये क्या कहलाता है, लेमनेटिक जोन। लेमनेटिक जोन की जो बात करें जहाँ पे वाटर अवेलेबल है और लाइट अवेलेबल है, प्रोफंडल जोन की जो बात करेंगे जहाँ पे वाटर अवेलेबल होता है और सॉइल अवेलेबल होता है, और जो लिटोरल जोन की बात करते हैं ये लिटोरल जोन, यहाँ पे सॉइल भी अवेलेबल होता है, वाटर भी अवेलेबल होता है और लाइट भी। तो फाइटोप्लैंक्टन ये सब की जो बात करें या डाइवर्सिटी यहाँ पे ज़्यादा मिलता है, डाइवर्सिटी की जो बात करेंगे यहाँ पे ज़्यादा मिलेगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, माइकोराइजा हेल्प इन, माइकोराइजा क्या काम करेगा? तो फंगस एसोसिएशन होता है प्लांट के द्वारा, जो फंगल एसोसिएशन होता है, तो ये क्या करेगा? न्यूट्रिशन अपटेक, यहाँ पे क्या करेगा? न्यूट्रिशन अपटेक, न्यूट्रिशन को लेने का काम करेगा। सॉइल से न्यूट्रिशन लेके ये किसको पहुँचाने का काम करेगा? हायर प्लांट को देगा, ताकि उससे फूड ले पाए और बदले में वाटर मिनरल्स ये सब एब्जॉर्ब करके, नाइट्रोजन ये सब एब्जॉर्ब करके ये क्या करता है कि प्लांट को दे देता है। नहीं तो यहाँ तक ये हो गया बच्चों। यहाँ तक जो क्वेश्चन किए इसमें से ढेर सारा क्वेश्चन ऐसा है जो आपका पीएमटी एग्जाम में डायरेक्टली, डायरेक्टली टकरा जाएगा, बोले तो आ जाएगा। तो इतना पहले आपको करना है। नेक्स्ट जो मैं, नेक्स्ट जो चैप्टर है उसका फिर मैं वीडियो बना के नेक्स्ट डे अपलोड कर दूंगा। Thank you दोस्तों, thank you.